तो चलिए एक और फटाफट और हेल्दी वाले नाश्ते की, जो कि वेट लॉस के लिए यूज़ किया जा सकता है, उसकी रेसिपी लेके आई हूँ। चाहे देना हो बच्चों के टिफ़िन में, चाहे खाना हो खुद, फटाफट से बनाइए। बेसन ले लिया है मैंने, आप अपने अकॉर्डिंगली बेसन ले सकते हो। ये मैंने लगभग हाफ कप बेसन लिया है और थोड़ा सा डाला नमक और लाल मिर्च पाउडर डाली। आप चाहें मिर्ची मसाला जो भी अपने अकॉर्डिंग डाल सकते हैं और पानी डाला। कुछ नहीं करना है, इसको 10 मिनट के लिए छोड़ देंगे ताकि इसमें लम्प्स ना आए। और अगर आपको बहुत क्विक जल्दी है तो इसमें हैंडी घुमा दीजिए तो मज़ेदार सा एक बैटर जो कि क्विक सा बिना लम्प का तैयार हो जाएगा। तो बस इसमें मैंने थोड़ी सी हींग भी डाल दी है कि बेसन थोड़ा हैवी होता है तो डाइजेशन के लिए होगा अच्छा। तो हरी मिर्ची डाली है और साथ में डाला है प्याज। आप चाहें तो इसमें शिमला मिर्च भी डाल सकते हैं, गाजर भी डाल सकते हैं। और पानी डालना पड़ेगा क्योंकि ये गाढ़ा हो जाता है पड़ा पड़ा। तो बस इसको घोलिए और उधर जो नॉन स्टिक पैन है उसको करिए गरम। तो ये देखिए अच्छे से मैंने लम्प्स निकाल रही हूँ इसके। तो इधर हमारा पैन हो चुका है गरम, इसको मैंने किया ग्रीस, देसी घी लगा लिया है और बस इसकी एक कड़छी भर के, दो कड़छी भर के, जितनी आपकी कड़छी है या आपका पैन है उसके अकॉर्डिंग डालिए और फैलाइए और थोड़ा सा इसको सेम आंच पे पकने दीजिए क्योंकि बेसन हमेशा पकने में टाइम लेता है। ये देखिए ऐसे बबल्स जब आ जाएं तब इसे पलटिए, क्योंकि हमने घी ऑलरेडी लगाया है। आप इसके ऊपर भी थोड़ा सा घी लगा सकते हैं, नहीं तो ऐसे ही इसको आराम से कुक कीजिए। ये देखिए कितना सुंदर सा कुक हो गया। इसी तरह से दोनों साइड सेकिए और दही के साथ, हरी मिर्ची के साथ, अचार के साथ या फिर किसी भी चटनी के साथ परोसिए। मैंने परोसा इसे दही के साथ। तो आपको मेरी वीडियो कैसी लगी ज़रूर बताइएगा। Thank you so much for watching. Stay blessed.